नमस्कार, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल Pandit Manoj sharma में। आप सभी का दिल से अभिनंदन है चैनल के अंदर। आज मैं आपके सामने पितृ दोष के बारे में कुछ जानकारियां लेके आया हूं कि अगर हमारी जन्म कुंडली के अंदर पितृ दोष लगा है और जहां हमारे घर के अंदर पितृ दोष का कोई हमसे गलती हुई है जिससे हमारे पितर नाराज हो चुके हैं, तो उनसे हमें नुकसान क्या है, उनका बचाव क्या है, उनसे हम कैसे बच सकते हैं, कैसे उनसे माफी मांग सकते हैं। पितृ दोष सबसे बड़ा दोष माना गया है, सबसे पावरफुल दोष माना गया है। अगर हमारी जन्म कुंडली के अंदर पितृ दोष लगा है तो उससे हम कैसे बच सकते हैं, उसका उपाय क्या है, उसका हल क्या है, वही सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने लेके आया हूं कि जिससे आपके जो जीवन की परेशानियां हैं, जीवन में जो तकलीफ आ रही है, मेहनत कर रहे हैं पूरन और लाभ मिल रहा है जीरो, लाभ आधा मिल रहा है, शारीरिक नुकसान हो रहा है, घर में दवाइयां आ रही हैं, हजार कमा रहे हैं बारह सौ की दवाई आ रही है, बरकत नहीं है, परेशानियां ज्यादा बढ़ गई हैं, मानसिक तनाव ज्यादा है, क्लेश कल्पना ज्यादा है, झगड़ा ज्यादा है। तो पंडित जी इनका हल क्या है? क्या पता हमारे घर में कोई पितर दोष तो नहीं है? बिल्कुल पितर दोष अगर आपके घर में हो तो इन परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर पितर दोष है तो आपको इन चीजों का सामना करना पड़ सकता है कि मेहनत करें सौ परसेंट और लाभ मिले पचास परसेंट, शारीरिक नुकसान, मन चिड़चिड़ा रहना, झगड़ा करना, हर किसी से चलते व्यक्ति से झगड़ा करना, स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाना, क्रोधित हो जाना। पंडित जी इसका इलाज क्या है, उपाय बताइए। तो अगर ऐसी समस्या हमारे जीवन के अंदर आ चुकी है, ये प्रॉब्लम हमारे जीवन के अंदर आ चुकी है, हम फेस कर रहे हैं, तो इनका उपाय सिर्फ एक ही है कि आप कुछ छोटे छोटे उपाय मैं आपको बताऊंगा जो आप अपने घर बैठे खुद करें। जैसे आप उपाय करेंगे उससे जो समस्या है उसका निवारण होगा, आपको मुक्ति मिलेगी, आपको लाभ मिलेगा। करना ज्यादा नहीं है। जो आपके पूर्वजन हैं जिनका स्वर्गवास हो गया है, बूढ़े बुजुर्ग, बूढ़े बुजुर्ग हैं, उनकी तस्वीर आप दक्षिण दिशा में लगानी शुरू करें। दक्षिण जो आपके घर का फेस जिस तरफ है उसकी दक्षिण दिशा आप देखें, उनकी तरफ उनका तस्वीर आप लगाए, लॉबी में, मंदिर में, जहां पे आप लगाते हैं लगाएं। उसके पश्चात आपने उनका रोज सिमरन करें। सिमरन मतलब उनके आगे आप उनको माला चढ़ाएं, हाथ जोड़े प्रार्थना करें। उसके बाद में दोपहर को पीपल के पेड़ के दोपहर के अंदर आपने पीपल के पेड़ में जल चढ़ाना है। काले तिल लें, फूल लें, पुष्प लें, ठीक है। इसके ये सारा सामान आप बृहस्पतिवार की बृहस्पतिवार पीपल के पेड़ में चढ़ाएं। इसके अलावा तीसरा उपाय जो मैं आपको बता रहा हूं कि अगर ये चीज आपके साथ है तो जब हमारे सर श्राद्ध आते हैं, श्राद्ध पंद्रह दिन के जैसे पूर्णिमा से शुरू होके श्राद्धों के दिन आप प्रतिदिन गरीब इंसानों को जरूरतमंद जरूरतमंद लोगों का मदद करें। मदद आप वैसे भी रोज भी कर सकते हैं, अपने पूर्वजनों का नाम लेके, जरूरी नहीं है श्राद्धों में ही करें, जब भी आपकी इच्छा हो मदद करें, उनकी सहायता करें, उनको भोजन खिलाएं। जो आपके पूर्वजन, आपके बूढ़े बुजुर्ग भोजन खाते थे, अच्छा लगता था, वो उनको खिलाएं, उनके चरण वंदना करें, हाथ जोड़ें, माफी मांगे। ये उपाय करके देखिए, मैं वादा करता हूँ घर का जो क्लेश है, कारोबार का जो क्लेश है, घर का जो झगड़ा है, चंद दिनों में आपके घर से खत्म हो जाएगा और घर में खुशियाई खुशहाली आएगी, बरकत आएगी। कहते हैं जिस घर में झगड़ा रहे उस घर में बरकत नहीं होती, क्लेश जिस घर में रहे उसमें बीमारी आती है, जिस घर में क्लेश रहता है वहां पे राक्षसों का वास रहता है। तो आप ये उपाय करें, जरूर आपके घर की जो परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, वो निकलेंगी, घर में खुशहाली आएगी, घर में खुशी का माहौल बनेगा, घर में आपको लाभ मिलेगा। और भी कोई समस्या जीवन में आ रही है, आप मेरे से बात कर सकते हैं, मेरा नंबर स्क्रीन पर है, बेझिझक मेरे से कोई भी बात आप करें। इनसे कई और भी तकलीफ है, कोई और भी उपाय मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।